इसलेवा, फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं आम ले का मुरब़ा वो भी घर पर ये मार्किट से भी अच्छा बनकर त्यार होता है और चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने 1 kg के करीब आमले लिये हैं यहां पर मैंने थोड़े पके हुए आमले लिये हैं ध्यान रहे आपको हारे आमले का यूज नहीं करना है थोड़े पके हुए ही आमले लेने हैं इससे हमारा मुरब्बा बहुत अच्छा बनकर तियार होता है और आमला विटामिन से भरपूर होता है ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है आप इसका सेवन जरूर करें अपने बच्चों को भी खिलाएं और अब हम अपने आमलो में एक फोक की हेल्थ से अच्छे से छेद कर लेंगे ये प्रोसेस हमें बहुत आराम से करनी है ध्यान रहे फोक हाथ में लगने का डर रहता है इसलिए बहुत आराम से करें ऐसा करने से हमारे जो आमले हैं बहुत जूसी अंदर तक बन कर तियार होते हैं और यह देखे हमने अपने सब आम लोगों अच्छे से फोक की हैग से इनमें छेद कर लिये हैं और चलिए अब हम इसे बॉइल करना स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हमने एक भगोना लिया है और इसमें हमने पानी डाला है करीब डेड़ लिटर के करीब और इसे हम एक बॉइल आने तक उबलने देंगे और ध्यान रहे हमें पानी इतना रखना है कि ताकि हमारे आमने अच्छे से डीप हो जाएं यह देखे पानी में बॉइल आ गया है और अब हम धीरे धीरे करके अपने सब आम लोगों को इसके अंदर डाल देंगे और अब हम इसे एक बॉइल आने तक कुक करेंगे और यह देखे हमारे पानी में बॉइल आ गया है और अब हम इसे लिट से कवर करके करीब दो मिनट तक और कुक करेंगे और ये देखे दो मिनट हो गए हैं और अब हम गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे करीब 20 मिनट तक रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और अब हम अपने आमलो को चान लेंगे और इन्हें थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे और यहां पर इतने हमारे आमले ठंडे हो रहे हैं यहां पर मैंने एक भगोना लिया है और इसमें मैं ले रही हूँ करीब सवा किलो के करीब चीनी यह हमारी चीनी एक किलो आमले में इतनी ही चीनी जाती है और इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ कप के करीब पानी हमें इससे जादा पानी इसमें नहीं एड़ करना है क्योंकि हमारे आमले में भी जूसेज होते हैं और ये भी पानी रिलीस करते हैं अपना इसलिए ध्यान रहे हमें इसमें और पानी एड़ नहीं करना है वरना हमें इसे अपनी चाश्नी को खुब पकाना पड़ेगा और अब हम एक स्पोन की हैल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखें, मिक्स करने से क्या होगा जो हमारे आमले हैं वो चीनी में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और अपने juice को release करने लगेंगे और इस process को हमें low flame पर ही करना है और ध्यान रहे इसमें हमें चमश लगातार चलाते रहना है आमले का मुरब्बा बनाते टाइम आपको एक बात का ध्यान करना है कि आप यहाँ पर steel के बरतन का ही use करें aluminium के बरतन का use नहीं करना है क्योंकि जब हम aluminium के बरतन को heat करते हैं तो वो हमारे पानी में dissolve होता है और वो react करता है इसलिए आपको metal का बरतन ही मैं prefer करूँगी और यह देखे हमारे जो आमले हैं वो अच्छे से cook होने लगे हैं और इने cook होने में करीब 30 से 35 मिनट लग जाएंगे इने बहुत अच्छे से cook करना है ताकि जो हमारे आमले हैं वो अंदर तक soft और juicy बने और यहां पर मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून के करीब निम्बू का रस निम्बू का रस डालने से जो हमारी चाशनी है वो crystallize नहीं होती है और इसे मैं अब अच्छे से mix कर दूँगे और इसे करीब 5 मिनट के लिए और cook करूँगे यह देखिए हमारी जो आमले हैं इसे पकते पकते करीब 5 मिनट और हो गए हैं और यहां पर हम अपनी चाशनी को check करेंगे ध्यान रहे हमें यहां पर एक तार की चाशनी इसमें आनी चाहिए यह देखिए तार बन रहा है हमारी चाशनी में अगर हम इसे इस stage तक इसे cook करेंगे तो हमारे आमले का मुरब्बा जो है वो खराब नहीं होगा आप इसे साल भर store कर सकते हैं अगर आपकी चाशनी proper नहीं पकेगी तो आपके आमले का मुरब्बक हराब होने का खत्रा बढ़ जाता है आपको इस बात का खास ध्यान रखना है और बहुत अच्छे से हमारे जो आमले हैं वो cook हो रहे हैं और यह देखिए यहाँ पर मेरे आमले पिल्कुल proper फग गए हैं और अब मैं इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लूँगे हम अपने आमलो को जब बोल में निकालेंगे तो हम पहले आमलो को एक एक करके बोल के अंदर डालेंगे और उसके बाद हम चाशनी को ट्रांसफर करेंगे ये देखिए हमारे जो आवले हैं कितने अच्छे से कुख हुए हैं कितने जूसी लग रहे हैं और कितने सॉफ्ट बनकर तियार हुए हैं अगर आप इसे प्रॉपर मिसर्मेंट के साथ बनाएंगे तो आपके आवलो का मुरब्बा बहुत अच्छा बनकर तियार होगा और इसे टोटल 40 मिनिट्स लगे हैं बनाने में और ये देखिए हमने अपनी चाशनी भी ट्रांसफर कर लिए है बूल में और अब मैं यहाँ पर एड़ कर रही हूँ तो थोड़ा सा फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर तीस्पून के करीब ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ और तीस्पून के करीब यहाँ पर मैं इलाइची पाउडर डालूँगी इससे जो है हमारे आवले में बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा और जो सॉल्ट है वो इसमें मीथे को बैलन्स करेगा और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में करके इसे स्टोर कर लेंगे यह खराब नहीं होता है अगर आप इसे साल भर भी रखेंगे तो यह पिल्कुल खराब नहीं होगा आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी आप प्लीज फीड़ बैक में मुझे बताएं